हम जब भी खाना खा रहे हैं या फल सब्जी खा रहे हैं तो कुछ चीज़ हमारे दांतों में अटक जाती है और वो जो रेशे होते हैं उसे कहा जाता है रेशेदार पदार्थ या fibrous फूड। तो ये जो fibrous फूड है ये हमारे खाने का एक इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है और साथ ही में हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो आज मैं बताऊंगी कि ऐसे 20 रेशेदार पदार्थ जो हमारे रोज़ के खाने में होते हैं और उनमें फाइबर की मात्रा बहुत अच्छी होती है। जितने भी रेशेदार पदार्थ या fibrous फूड होते हैं उनमें कोई भी विटामिन मिनरल्स नहीं होते और इसलिए उनमें कोई कैलोरी भी नहीं होता। लेकिन जब हम लोग ये खाने में लेते हैं तो ये जो fibrous फूड है वो अनडाइजेस्टेड, बिना पचे वो बाहर निकल जाते हैं। वो जब निकलते हैं तो वो हमारे इंटेस्टाइन को चिपकते नहीं हैं और इसलिए हमारे digestion प्रोसेस को ये fibrous फूड की वजह से मदद होती है। खाना आसानी से बाहर पास हो जाता है, जल्दी पास हो जाता है और साथ ही में ये जो fibrous फूड है उनमें एक क्वालिटी होती है कि पानी को पकड़ के रखना। जब ये पानी को पकड़ के रखते हैं तो जो मल बनता है या जो स्टूल बनता है वो यूजुअली सॉफ्ट और गीला होता है और इसकी वजह से स्टूल आसानी से बाहर निकलना, constipation जैसे तकलीफ से छुटकारा पाना और digestion की प्रोसेस को इम्प्रूव करना, ये सारे फायदे ये रेशेदार पदार्थ से हमें मिलते हैं। साथ ही में ये पेट को भरा भरा महसूस करते हैं और इसकी वजह से पेट जल्दी भर जाता है, भूख कम लगती है और कैलोरी ना होने की वजह से एडिशनली weight loss होने में भी इससे मदद होती है। साथ ही में शुगर को कंट्रोल करना, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखना, कोलेस्ट्रॉल वैल्यू को कम करना और कई सारे पेट के कैंसर जैसी बीमारियों में भी ये fibrous फूड जो होता है वो हमें फ़ायदेमंद होता है। तो एक दिन में एक पुरुष को लगभग 30 से 40 ग्राम fibrous फूड लेना चाहिए और एक महिला को 20 से 25 ग्राम fibrous फूड उसे दिन में लेना चाहिए। तो ये जो फाइबर होता है वो जो हम लोग खाने में दाल, सब्जी, फल लेते हैं उसी में से मिलता है, लेकिन ऐसी कुछ चीज़ें हैं जिसमें ये जो रेशे की मात्रा है या फाइबर की मात्रा है वो कई ज़्यादा होती है और आज हम लोग उसी 20 पदार्थों के बारे में बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं हूँ डॉक्टर सुषमा जाधव और मैं हर वीक आपके लिए इंटरेस्टिंग टॉपिक पे सिंपल लैंग्वेज में साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन लेके आती हूँ। ये जो सारे टॉपिक्स हैं आपको डे टू डे बेसिस पे आपकी हेल्थ बनाए रखने में हेल्प करेंगे और इसलिए ये जो चैनल है जिसका नाम है Health Savvy, उसे सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और बाकी लोगों के साथ शेयर कीजिए। तो हाई fibrous फूड में सबसे टॉप पे होता है अमरूद या गुआ। एक अमरूद में लगभग 9 ग्राम फाइबर होता है। दूसरा है काला चना, एक कप काले चने में 8.5 ग्राम फाइबर होता है।
मसूर, 100 ग्राम मसूर में 8 ग्राम फाइबर होता है। मटर की दाल, उसमें भी 100 ग्राम मटर की दाल में लगभग 8.2 ग्राम फाइबर होता है। राजमा, 100 ग्राम राजमा में लगभग साढ़े छः ग्राम फाइबर होता है। अलसी के बीज, जिसे फ्लैक्स सीड्स भी कहा जाता है, अगर हम लोग मीडियम साइज के तीन से चार चम्मच अलसी के बीज लेंगे तो उससे लगभग हमें आठ ग्राम फाइबर मिलता है। नारियल या रॉ कोकोनट, अगर हम लोग एक कप नारियल खाने में लेते हैं तो उससे हमें सात ग्राम फाइबर मिलता है। चकुंदर या बीट, एक मीडियम साइज का बीट जिसका वज़न लगभग 125 ग्राम के आसपास होता है, उससे हमें सात ग्राम फाइबर मिलता है। डेट्स, अगर हम लोग 10 खजूर खाने में लेते हैं तो उससे हमें सात ग्राम फाइबर मिलता है। एक केला जिससे हमें पाँच ग्राम फाइबर मिलता है। नाशपाती या पियर, अगर हम लोग दो पेयर खाने में लेते हैं तो उससे भी हमें लगभग सात ग्राम फाइबर मिलता है। गवार या जिसे हम लोग फली कहते हैं, अगर उसकी सब्जी अगर हम लोग लगभग 130 ग्राम गवार लेते हैं तो उससे हमें पाँच ग्राम फाइबर मिलता है। एक कप सोयाबीन की दाल खाने से हमें पाँच ग्राम फाइबर मिलता है। जौ या जिसे बार्ली भी कहा जाता है, अगर हम लोग उसका आटा खाते हैं या उसका आटा खाने में लेते हैं तो लगभग 45 ग्राम जौ से हमें साढ़े चार ग्राम फाइबर मिलता है। एक संतरा अगर हम लोग उसके अंदर का जो छीला है उसके साथ अगर हम लोग उसे खाते हैं तो उससे हमें साढ़े चार ग्राम फाइबर मिलता है। ग्रीन पीस या हरी मटार, एक कप मटार से हमें लगभग पौने चार ग्राम फाइबर मिलता है। कॉर्न या मेज़, ये भी हम लोग पका के खा सकते हैं या मेज़ का जो पाउडर है अगर हम लोग उसे कंज्यूम करते हैं तो लगभग तीन कप मेज़ से हमें साढ़े तीन ग्राम फाइबर मिलता है। अगला है शलजम या टर्निप। एक शलजम में लगभग साढ़े तीन ग्राम फाइबर होता है, एक गाजर में भी साढ़े तीन ग्राम फाइबर होता है और आखिर में आता है अनार। एक कप अनार के दानों से लगभग हमें साढ़े तीन ग्राम फाइबर मिलता है। तो ये जो सारे रेशे युक्त पदार्थ है उनका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हमें मिलने के लिए ये हमें रॉ चबा के खाने चाहिए या ज़्यादा से ज़्यादा उसे स्टीम करके या कम पानी में उबाल के खाना चाहिए। तो हम लोग अगले हफ्ते फिर एक टॉपिक के साथ मिलेंगे। Take care.